500 ग्राम भिंडी है, भिंडी को धो के साफ करके बीच से चीरा लगा के रखना है। देखिए 200 ग्राम आलू है, आलू को छील के धो के साफ करके इतना बड़ा बड़ा टुकड़ों में काट लेना है। 100 ग्राम प्याज है, प्याज को भी इतना बड़ा बड़ा टुकड़ों में ही काटना है। चार हरी मिर्च को चीरा लगाया हुआ, 100 टमाटर बड़ा बड़ा टुकड़ा में काटा हुआ, चार चम्मच हरा धनिया, एक मैगी मसाला का पैकेट, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, हाफ चम्मच पचफोरन और पाँच चम्मच ऑयल लगेगा। देखिए अब मैं ऑयल गरम करने दूंगी। ऑयल गरम हो गया है, अब इसमें मैं पचफोरन दे दूंगी और हरी मिर्च दे दूंगी। देखिए इसको दस सेकंड के पकाने के बाद अब मैं प्याज भी ऐड कर दूंगी। मीडियम गैस में मैं सब्जी को पकाऊंगी। एक मिनट प्याज को भून लूँगी। देखिए एक मिनट हो गया है, अब मैं आलू ऐड कर दूंगी। आलू को ऐड करके मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके अब मैं ढक्कन बंद करके आलू को पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। देखिए आलू मैं यहाँ पाँच मिनट पका ली हूँ, एक बार मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके इसमें भिंडी दे दूँगी। भिंडी दे के मिक्स कर लूँगी। अभी कोरोना वायरस के लिए आप लोग जितना हो सके घर में रहिए, बाहर मत निकलिए और बार-बार हाथ को हैंड वॉश से धोइए। अब मैं ढक के पाँच मिनट भिंडी को पका लूँगी। देखिए पाँच मिनट हो गया है। अब मैं फिर से मिक्स कर लूँगी सब्जी को। मिक्स करके अब मैं ढक के इसको और पाँच मिनट पका लूँगी। देखिए पाँच मिनट हो गया है। अब मैं एक बार और मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके इसमें सूखा मसाला दे दूँगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक, टमाटर भी दे दूँगी। ये सब्जी एकदम सूखा सब्जी है, इसमें पानी यूज़ नहीं होगा। और ये सब्जी आप रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हो। चट जल्दी चट जल्दी बन जाता है। ज़्यादा मसाला का भी यूज़ नहीं करना है। देखिए अब मैं ढक के इसको पाँच मिनट के लिए और पका लूँगी। पाँच मिनट हो गया है, एक बार मैं मिक्स कर लूँगी सब्जी को।
मिक्स करके आलू को चेक कर लूँगी। देखिए आलू मेरा गल गया है क्योंकि भिंडी जल्दी गल जाता है। अब मैं इसमें मैगी मसाला ऐड कर दूँगी, गरम मसाला पाउडर भी दे दूँगी। देखिए अब मैं सब्जी को एक बार मिक्स कर लूँगी। अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लेना है। करके अब मैं ढक्कन बंद करके दो मिनट पका लूँगी। देखिए दो मिनट हो गया है, एक बार मैं मिक्स कर लूँगी। ऑलमोस्ट सब्जी बन के तैयार हो गया है। अब मैं हरा धनिया ऐड कर दूँगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर से मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ।